हलो दोस्तों स्वागत है आपका इस नए सिरीज में जहां पर हम लोग सीवी एसी के नए टेन्ट बोर्ट एक्जैम्स पैटर्न के बारे में चर्चा करेंगे और उसके बाद हम लोग उन नए सवालों को भी देखेंगे जो इस साल सीवी एसी ने अपने फरिक्षा के पैटर्न में चेंज किया है चालू करते हैं और पहले यह जानते हैं कि इस साल किस तरह की का पैटर्न होने वाला है तो अगर आप देखें इस बार दो टर्म्स में होंगे पहला टर्म जो है वो नौवंबर दिसंबर का समय है यहाँ पे आप देख सकते हैं नौवंबर दिसंबर दोहजार इक्षिस इसमें किस तरह के का पैटर्न होगा पैटर्न यह होगा कि mcq question होंगे multiple choice question जिसमें एक सवाल में चार options होंगे और एक सही उत्तर होगा और आप लोगों को एक omar sheet मिलेगी जिसमें आप लोगों को वो answer को bubble करना होगा अगर आपको यह नहीं पता है कि omar sheet के है तो आप google पे या कहीं और आप search कर सकते हैं उसमें हर एक question के सामने में चार bubbles होते हैं a,b,c और d का option होता है आपको जो भी सही उत्तर है उसमें ऐसे bubble करना होता है यह इस bubbling के तरीके पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे इस video का उद्देश यह है कि हम लोग यह जाने कि नए pattern में किस type of question होंगे कितना exam का duration होगा और वो सवाल कौन से होंगे, किस तरीके के होंगे तो सवाल है तीन तरीके का जो पहला term में है तो आप देख सकते हैं दो term में divide किया गया exam को एक यह है term one, एक term two है term one December 2021, November December 2021 में होगा date इसके आने वाले हैं और term two जो है वो March April 2022 में होगा इससे पहले तक आपको पता होगा कि board exams सिर्फ एक दफ़े March April के महिने में होता था अच्छा पहले term में अगर आप देखें तो 90 minutes duration है दोस्तों 90 minutes के time में आप लोगों को multiple choice questions लगाने होंगे और किस type questions हैं तीन तरीके के कौन कौन से एक हैं जो आपके normal mcqs होते हैं सवाल चार option and then you have to pick one एक सही उत्तर होगा mcqs ही होगे लेकिन इस बार दूसरे type के mcqs हैं जिनको हम case based mcqs कहते हैं तो एक case दिया गया होगा और case कुछ नहीं एक paragraph दिया होगा आपको उस paragraph को पढ़के उस question को समझना है और उसके basis पे तीन चार पांच questions होंगे और आपको उसमें answer करना है और इसमें options भी होंगे आप कुछ एक questions को छोड़ भी सकते हैं तो वो options आपको मिलेंगे और आप उसी options के अनुसार अपना सवाल का जवाब दे सकते हैं दूसरा type का जो होगा वो है assertion reasoning type तो किसी एक question में एक पहला statement होगा एक दूसरा statement होगा और आपको यह बताना होगा कि पहले और दूसरे statements में क्या relation है पहले statement का क्या दूसरा statement reason है या दोनों सही है reasons नहीं है सही यह सारे हम आगे examples जब हम लोग लेंगे तो उसमें देखने को मिलेगा तो यह तीन तरीके के question होगे कौन-कौन से एक normal MCQ जो आप बहुत ही अलग-अलग exams में लिखे होंगे NTSC का exam हो गया या किसी और exam में भी पूछ पूछ रखा है MCQ के मादे में नहीं होता था वो objective questions के तरह होता था लेकिन यह पहले भी CBAC में दे रखा है और तीसरा है assertion reasoning तो यह competitive exam में काफी famous है assertion reasoning type तो यह भी सवाल हम देखेंगे in series में assertion reasoning type यह तो हो गया पहला इन से घबराने की कोई जरुरत नहीं है इसमें हम आपको इतनी तयारी करवा देंगे कि आपको किसी और चीज़ की जरुरत नहीं पड़ेगी उसके पाद अगर term 2 में देखा जाए तो यह subjective objective mixed होगा तो आप देख सकते है questions of different format case based situation based that is application based होगा एक real life situation होगी उसके basis पे questions होगे open ended short answer and long answer type तो इसमें लिखने की प्रक्रिया श होता है पहले के board exams की pattern की तरह तो इस पे भी हम चर्चा करेंगे लेकिन पहला target जैसा कि हम जानते हैं अभी हम लोगों को पहला term face करना है so we will be targeting more on November December 2021 exam फिर से अगर term 2 की चर्चा करें तो we will cover the rationalized syllabus हाँ ये एक बहुत अच्छी बात हो गई है students के मदिनाजर students को के लिए वो ये है कि पहला term 1 में सिर्फ 50% of syllabus will be there तो सिर्फ 50% term 1 का syllabus आएगा और term 2 में भी जो बचा हुआ 50% है सिर्फ वही आएगा तो अगर आपको syllabus नहीं पता है तो आप download कर सकते हैं CBSC के site से और आपको पता चल जाएगा अभी तक आपके school ने भी आपको बता दिया होगा कि term 1 का syllabus क्या है और term 2 में भी syllabus 50% रहेगा लेकिन इस समय exam का duration दो घंटे पा रहेगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि pattern क्या है पहला term 1 जो exam में वो तो purely MCQ based है और term 2 जो है MCQ short objective as well as subjective दोनों तरीके के सवाल आएगे term 1 में 50% syllabus है term 2 में 50% syllabus है term 1 का duration 90 minutes है term 2 का duration दो घंटा है तो चली दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने main objective की तरफ main objective हमारे यह है कि हर chapter में हम आपको 100-100 सवाल देंगे और बहुत उम्मीद यह है कि जो भी सवाल board exam में आने वाले हैं इन ही 100 के इर्दगिर्धी होंगे तो अगर आप यह 100 सवाल भी पूरे शिदत से और मन से अगर कर डालते हैं तो हमें पूरी उम्मीद है कि इससे ज़्यादा आपको तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो चलिए solve करते हैं सवाल 100 सवाल एक एक करके यह पूरा series जो है हमने small small modules में बाटा है तो एक chapter के 100 सवाल के आपको 10 वीडियो मिलेंगे एक वीडियो में 10-10 सवाल होंगे तो उम्मीद है कि आपको यह पसंद आएगा और आपके अच्छे marks में आपको सवयोग देगा तो आएए दोस्तों चालू करते हैं हम अपना 100 questions की खाम marathon तो पहले वीडियो में हम लोग 10 questions लेंगे और 10 questions को solve करेंगे और इसमें जितनी भी प्रकार के तरीके हम अपना सकते हैं इसको कम से कम समय में solve करने के वो हम देखेंगे तो चलिए पहले पहला सवाल पढ़ते हैं पहला सवाल क्या है if theta is an acute angle acute angle आपको पता है जो angle 90 degree से छोटा हो उसे acute angle बोलते हैं तो आपको पता ही होगा और बहुत बार यह आपने कर रखा होगा कि अगर hypotenuse पांच है बेस तीन है तो जो perpendicular की value होगी वह होगी चार आप pythagrosus theorem लगा सकते हैं इसमें क्योंकि p square will be in this case 5 square minus 3 square correct तो यह मैंने पता कर लिया p की value तो अब मैं यह जितने भी terms इसमें दे रखे हैं मैं इनकी value निकाल लेता हूं पहले so sin theta की value calculate करते हैं sin theta कितनी हो गई दोस्तों sin theta हो गया चार बटे 5 opposite by hypotenuse correct sin theta 4 बटे 5 हो गया tan theta क्या होता है दोस्तों tan theta होता है perpendicular by base और opposite by adjacent मतलब 4 बटे 3 यह हो गया tan theta अब मैं इसकी value निकाल सकता हूं right so क्या होगा sin theta गुने tan theta minus 1 by 2 tan square theta चली value रखें और काम करें sin theta की value कितनी निकाली हमने sin theta की value यहां से देखें 4 बटे 5 so 4 बटे 5 गुने 3 बटे sorry 3 बटे 4 नहीं यह है 4 बटे 3 4 by 3 minus 1 divided by 2 into 4 square by 3 square ठीक है यह है calculation तो यह हो जाएगा आपका 16 बटे 15 minus 1 divided by 4 4 जा 16 into 2 32 by 9 isn't it अभी इसका calculation करें तो यह हो जाएगा 16 minus 15 by 15 LCM लेने के बाद और नीचे है आपका 32 बटे 9 यह हो जाएगा 1 by 15 into 9 by 32 isn't it तो answer क्या आएगा दोस्तों यह हां से 3 और यह 5 तो आगया आपका 3 बटे 160 क्याना 3 by 160 so answer है C पहले सवाल का answer है C उमीद है आपको समझ में आगया होगा आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं जो कि थोड़ा लंबा होगा मैं उस तरीके से जाने को avoid करने बोलूँगा क्यों और वो तरीका क्या है पहले तो cos theta यह है तो sin theta आप इस तरीके से निकाल सकते हैं sin theta is nothing but 1 minus cos square theta यह भी आप कर सकते हैं तो इसमें अगर आपको सूइधा लगती हो तो आप यह तरीका इस्तमाल कर सकते हैं cos theta की value दी हुई है इसमें आप deploy करें sin theta की value निकालें फिर sin theta जब निकल गया हो तो tan theta आपको पता है sin theta divided by cos theta होता है tan theta तो sin की value आप यहां से निकाल लेंगे cos आपको दी हुई थी तो आपने आप sin बटे cos करेंगे तो आपको tan की value मिल जाएगी और फिर आप इस पूरे expression में डालके उसकी value निकाल सकते हैं तो दोनों में से कोई सवार एक तरीका चली देखें दूसरा सवाल और आगे बढ़ते ह इस सवाल में क्या दे रखा है पिछले सवाल में आपने देखा था कि numbers दे रखे थे इस सवाल में थोड़ा tough करते हुए उन्होंने क्या दे रखा है उन्होंने a by b कर दिया है तो ये generally जो students होते हैं उनको number ज़्यादा पसंद होते है नंबर होता है तो आसान दिखता है वार करने में उनको सविधा होती है सवाल सवाल करने में सविधा होती है लेकिन कोई बात नहीं हम फिर भी इसे सवाल करेंगे तो क्या देखते हैं हम tan theta बरावर a by b तो इसका मतलब क्या हुआ sin theta बटे cos theta sin theta by cos theta will be a by b तो अगर आप ध्यान से देखें तो आपको एक तो बड़ा सवरल यह मिल जाएगा कि अगर आप इसको cross multiply करने से हमें फाइदा नहीं होगा तो हमें क्या करना चाहिए हमें sin theta और cos tan theta दे रखी यह तो या तो हम फिर से वही triangle बना लें ट्राइंगल पता चल गया यह theta है और क्या दे रखा है tan theta a by b so a by b मतलब यह a हो गया यह b हो गया tan theta है ना opposite by adjacent so tan theta यह हो गया a by b तो इससे sin theta की value निकल जाएगी क्यासे यह hypotenuse कितना होगा दोस्तों hypotenuse होगा a under root a square plus b square पाइथागुरस से हम लगा लेंगे हम लोग a square plus b square so sin theta कितनी हो जाएगी a बटे a by under root a square plus b square है या नहीं यह sin theta की value हो गई what is cos theta then cos theta will be b upon a square plus b square यह हो गया अब हम इस expression की value निकल सकते है आराम से कैसे a गुने sin theta sin theta की value क्या थी a by under root a square plus b square इसमें क्या करेंगे plus जोडेंगे b into cos theta cos theta की value क्या थी दोस्तों b आपकी जगा यह square नहीं है यहाँ पर b बटे under root a square plus b square यह हो गया numerator denominator denominator में क्या रखा है दोस्तों same cheese उपर की तरह लेकिन बस बीच वाली जो sign है यह negative यहाँ पर यह negative हो जा रही है और यह बी गुने b divided by a square plus b square fantastic now solve करें तो यह हो जाए का नीचे अगर आप देखें numerator का जो यह common denominator है ना a square मैं ऐसे लिखता हूं इसको a square plus b square और numerator का जो numerator है वो क्या है a square plus b square है ठीक है अच्छा नीचे अगर आप देखें तो यह a square minus b square divided by a square plus b square है अगर आप इसको simplify आप करेंगे तो यह under root a square b square under root a square b square कतम और बचे का क्या a square plus b square divided by a square minus b square और मेरे हिसाब से second का जो a option है इस question का a option matches with our answer right so a square plus b square divided by a square minus b square यह answer हमने प्राप्ट कर ली चली देखते हैं तीसरा सवाल तीसरा सवाल भी similar ही है इसमें वस एक ही बदलाव है कि जो पहला सवाल हमने देखा था उसमें sin theta की value या जो भी की value दे रखे थी इस form में इस form में दे रखे थी या tan थी जो भी दे जहां से देखें तो tan theta is 4 by 5 इस इसको अगर आप tan theta के लिए solve करेंगे तो आपको मिलेगा tan theta 4 by 5 जब आपको 4 by 5 मिल गया है tan theta तो आराम से फिर आप एक triangle बना लीजिए ठीक है tan theta और इसको theta मान दीजिए यह theta है तो यह side कौन सी हो गई चार हो गई यह उपर बारे अब यह अगर वैली हमें निकालनी है तो कितनी होगी अंडर रूट 5 स्क्राइर प्लस 4 स्क्राइब यह अंडर रूट 34 यह सब कालकूलेशन का आपको ध्यान रखना है 25 प्लस 16 हो जाएगा ना यह 25 प्लस 16 तो 25 प्लस 16 कितना हो गया क्या करेंगे अब हम फिर से इन वैल्य उसको निकाल लेंगे तो फैपले निकालते हैं साइन दीडिए किया हो जाएगी चार बटे यह ऑफ़ जाएगी प्लस तो मेरे को चाहिए पर इंड़ एंटू साइन थीटा, साइन थीटा कितना है, 4 upon 41, ठीक है, माइनस 4 into cos थीटा कितनी है, 5 upon root over 41, okay, now यहाँ पे एक smart, आप smartness देख रहे होंगे, कि यह यह जो numerator itself is getting 0, so हमें नीचे यह denominator calculate करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे तो, लेकिन फिर भी सवाल को पूरा करने के angle से, let us write this, but आपको अब पता है कि यह step extra है, exam में आप यह नहीं करेंगे, आपको यहीं पर पता चल जाएगा, कि यह तो और है 0, क्यों? देखिए, 20 by root 41 उपर, और minus 20 by root 41, so दिये तो सरासर 0, okay, तो यह तो बड़ा आराम से C निकल गया, 0, right, तो answer होगई 3rd की C, उमीद है, यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, चलिए बढ़ते हैं, question number 4 की तरफ, फिर से similar सवाल, बट इस पे अब एक और काम उन्होंने क्या कर रखा है, कि एक factor से multiply कर रखा है, तो यह simplified form में नहीं है, मेरा क्या, कहने का मतलब क्या, cot x is 12 by 16, so 12 by 16 simplified form में नहीं है, तो आपको क्या करना होगा, पहरे तो इस तो simplified form में ले आए, तो आप देख रहे होगे कि 4 is a common factor, तो यह 3 बटे 4 हो गया, अभी आपकी जिंदगी और आसान हो गया, हो गई इसमें, तो अगर आप फिर से एक triangle बना ले, है, यह अगर x है, तो cot मतलब यह 3 और यह 4, cot का formula क्या होता है, cot theta और cot x is adjacent by opposite, right, tan का opposite, tan का reciprocal है ना, तो यहाँ से आपने 300 adjacent 3 है और 4 opposite है, तो clearly यह 5 होगा, क्यों? Pythagoras theorem लगाएंगे 3 square plus 4 square, यह तो 3, 4, 5, famous Pythagoras interpret ऐसे ही है, तो यह हो गया 5, अब यहाँ से सारी ratios निकाल लेंगे बड़े आराम से, सो sin x की value क्या होगी बोलो, sin x की value हो जाएगी 4, 4 upon 5, and cos x की value क्या हो जाएगी बोलिए, cos x की value हो जाएगी 3 by 5, अब हमें कुछ नहीं करना, वापस इसी expression में इसको डालना है, so the value is 4 by 5 minus 3 by 5 divided by 4 by 5 plus 3 by 5 है न, तो यह हो गया 1 upon 5 और यह हो गया 7 upon 5, और अगर आप इसको calculate करेंगे तो 1 by 5 into 5 by 7, which is 1 upon 7, अब बताएगे दोस्तों, इन में से कौन सा option सही है, option a सही है, तो यह हो गया हमारा आज, सवाल संक्या 4, उमीद है, आप लोगों को, यह समझ में आ रहा होगा, इस पूरे वीडियो को देखते समय एक काम और कर सकते हैं, आप, आप क्या कर सकते हैं, कि जब भी मैं नया slide आपके सामने रखता हूँ, तो आप उसको pause कर लें, वीडियो को, आप पहले खुछ से solve कर लें, और उसके बाद जब आप solve कर लें, तो आप फिर solution देख सकते हैं, यह न, तो यह भी एक अच्छा तरीका हो गया, आपको practice करने का, तो यह सवाल, similar type का सवाल है, लेकि numbers थोड़े बदल गए हैं, तो कोई बात नहीं, हम बड़े अराम से इसको कर सकते हैं, तो फिर tan x की value दे रखी है, तो tan x की value है 15 बटे 8, यह आपको ध्यान में रखना चाहिए, कि कुछ-कुछ famous Pythagorean triplet है, जैसे 3, 4, 5, एक famous Pythagorean triplet है, और इसके सारे multiples, मतलब 6, 8, 10, 9, 12, 15, यह सारे क्या है, यह सारे famous Pythagorean triplet है, उसी तरह अगर आप देखेंगे, तो 8, 15 और 17, यह भी एक बहुत थी famous Pythagorean triplet है, मतलब आपको पता है, आपको यह calculate करने की ज़रूत नहीं है, आपको अपने दिमाग में जहन में रखेंगे, अगर यह 8 है, यह 15 है, तो यह 17 ही होगा, क्यों, क्योंकि 8 square plus 15 square is 17 square, so मैं इसे इस तरीके से याद रखता हूँ, आप ठीके, तो यह अगर मेरे को पता है, तो मेरे calculation में time बचेगा है, तो यहाँ पर अब देखिए, मैं एक नया triangle बनाया, tan x, तो यह x हो गया, अगर यह x है, तो यह कितनी हो गई, यह 8 हो गई, यह 15 हो गया, और यह 17 हो गया, same figure लगेगा हमें, बताईए, इसमें sine की value क्या होगी, तो sine x will be simply 15 upon 17, no doubt about it, perpendicular by hypotenuse, and cos x कितनी होगी बोली, cos x will be 8 upon 17, so now you have to just subtract them, sine x minus cos x, so sine x minus cos x will be 15 minus 8 upon 17, देखिए, denominator same है, 15 में से 8 निकल गए, कित्ते बच गए, साथ, तो साथ बटे सत्रा, साथ बटे सत्रा मतलब पांच का option होगया, डी, देखिए, आपको confuse करने के लिए, एक ultra option भी यहां दे रखा है, सत्रा बटे साथ, है न, वो तो आप ऐसे भी खारीज कर सकते हैं, यह क्यों सही नहीं है, क्योंकि sin x की value जो होती है, यह less than 1 होगी हमेशा, less than equal to 1, और similarly, cos x की value भी less than equal to 1 होगी, तो दो जो ऐसी quantities हैं, जो 1 से छोटी हैं, उनका difference, 1 से बड़ा कैसे हो सकता है, so hence, this is, यह यह चीज़ आप ध्यान रखे, और हम सिर्फ first quadrant की बात कर रहे हैं, तो अगर cos x माल लीजिए, बड़ा भी हो जाता sin x से, तो negative value होती है, तो एक positive, greater than 1 value, तो कभी नहीं आएगी, तो इस तरीके से भी हम सोच सकते हैं, लेकिन हम सिर्फ एक ही option eliminate कर सकते हैं, यह और छड़े सवाल की तरह, तो दोस्तों यह है हमारा छटावा सवाल, tan theta की value दे रखी है, और फिर से वही प्रक्रिया करनी है हमें, तो चिंता की कोई बात नहीं है, यह है हमारा triangle, माफ कीजेगा, यह on digital में, यह triangle बड़ा उंधा नहीं बन रहा है, तो ठीक है, यह हो गई 90 degrees, tan theta is 1 by 17, 1 by root 7, so 1 यह हो गया, यह हो गया अगर theta, यह 1 और यह root 7, again, क्यों, क्योंकि tan theta की क्या definition है, tan theta क्या होता है, tan theta होता है, opposite by adjacent, यह बोले, perpendicular by base, right, so perpendicular 1, base यह, तो यह हमाराम से hypotenuse निकाल सकते हैं, कैसे, hypotenuse is under root, perpendicular square plus base square, which is 7, so which is nothing but root 8, which is nothing but 2 root 2, हैं जी, 2 root 2, when, so h is 2 root 2, so now cosecant and secant से खेलना है, so cosecant, cosecant theta, cosecant theta क्या होता है, दोस्तों, cosecant theta होता है, hypotenuse by perpendicular, लिग डाले, hypotenuse is root 8, perpendicular is 1, so root 8 by 1, secant theta कितना होता है, दोस्तों, secant theta होता है, h by base, then h is root 8, and base is root 7, done, now you have to simply find out, cosecant square theta minus secant square theta, पहले यह निकाल ले, numerator, यह वाला, numerator निकाल ले तो, numerator होगा, root 8 square, तो 8, minus secant square, तो 8 by 7, ठीक है, दोस्तों, यह हो गया, numerator, तो calculate करते है, 7 जा 56, 56 minus 8 by 7, which is 48 by 7, so यह होगा numerator, चलिए denominator देखेंगे, cosecant square theta, प्लस secant square theta, फिर से, cosecant की value हमने निकाल रख की है, तो 8, प्लस 8, बटे 7, तो होगया, 56 plus 8 by 7, which is 64 by 7, इन दोनों का रेशियो निकालना होगा, यह numerator था, यह denominator था, तो रेशियो होगया, 48 by 7, divided by 64 by 7, दोस्तों, which is nothing but 48 by 64, यह जी, which is nothing but 3 by 4, 16 times 3 is 48, 16 times 4 is 64, so answer is clearly D, right, none other, none other options are matching, so not, not matching, यह होगया, सवाल संख्या 6, इस race में बढ़ते हुए आगे, देखेंगे सवाल संख्या 7, तो यह है, question number 7, आप इसको pause कर ले, पहले solve कर ले, फिर आके answer match कर ले, यह भी बहुत ही simple सवाल है, almost like previous ones, तो इसका सवाल का solution, फिर से वही, triangle tan theta बन गया u, यह हो गया theta, यह हो गया 3, यह 4, तो clearly यह 5, आप तक हम ने देखा, 3, 4, 5, right, so cos theta की value कितनी होगी, 4 बटे 5, cos theta होगी, और sin theta हो गया, 3 बटे 5, sin theta is perpendicular, this is base, this is hypotenuse, correct, so perpendicular by hypotenuse is cos, perpendicular by, now base by hypotenuse is, sin, now do cos square theta, so this is 16 by 25, no problems, sin square theta करिये, sin square theta कितनी होगी, 15, 9 बटे 25, और इन दोनों को आपको अब सब्ट्राक करना है, तो answer is 16 by 25, minus 9 by 25, which is 7 upon 25, so clearly 7 का उत्तर आ गया, a, I hope you also got the same answer, आपका भी answer, a ही आया, 7 upon 25, चलिए आगे बढ़ते, सवाल संख्या 8, now यहाँ पे अगर आप देखें, तो थोड़ा, थोड़ी तबदीली है, थोड़ी तबदीली किया है, कि पहले सिर्फ, plain trigonometric ratios were there, sin theta, cos theta की बात हो रही थी, अग tan square theta दे रखा है, क्या दे रखा है हमने, tan square theta बराबर 8 by 7, so the moment you say that, what is tan theta then, so tan theta is root over 8 by 7, लेकिन यह plus or minus दोनों हो सकता है, isn't it, किसी भी, अगर आप देखें है, tan square theta अगर यह है, जैसे मैं वोलू, x square is equal to 4, तो clearly x can be plus or minus 2, minus 2 का भी square 4, plus 2 का भी square 4, so hence I will get 2 values, but यहां चुकी acute angle दे रखा है, that is, theta is between 0 and 90 degrees, तो ऐसे angles के case में, यो tan की value होती है, वो positive होती है, हमने देखा है, right, tan की value जो होती है, tan 0 कितनी होती है, tan 0 होती है, 0, और यह tan 30 कितनी होती है, tan 30 होती है, 1 by root 3, which is positive, then tan 45 is 1, which is again positive, so hence it keeps increasing and it goes to tan 90 पे not defined, almost like reaching infinity, right, so tan जो value है, tan theta मैं यहां लिग दूँ, वो 0 से infinity तक जाते हैं, तो infinity एक सिंबल है लग दिया, तो tan theta की value, अगर वो acute angle है, तो यह है कहानी, मैं यह आपर equal to work सकता हूँ, है ना, तो hence negative sign, negative tan theta हो है नहीं, tan theta is positive, so hence I will eliminate minus 8 root 8, 7, so hence tan theta की value clearly है, क्या मिल गई, root over 8 upon 7, अब जब यह पता है, अब हम भागी निकाल सकते हैं, अब फिर से वही काम करेंगे, triangle बनाएंगे और यह कर सकते हैं, otherwise अगर आप इस पूरे expression को देखें, तो यह a minus a plus b और a minus b के form में हैं कि नहीं, similarly नीचे भी a plus b, a minus b के form में हैं, तो क्या मैं इस expression को 1 minus sin square theta नहीं लिख सकता हूँ, क्यों कि 1 square minus sin square theta is 1 minus sin theta into 1 plus sin theta, हाँ की ना दोस्तों, है की नहीं, सही है, तो यह हो गया 1 minus sin square theta, 1 plus sin square theta एंड इसी तरह denominator गर आप चेक करें, तो यह है 1 minus cos square theta, अब 1 minus sin square theta हमने क्या पढ़ा था, वो है cos square theta, क्यों क्यों कि cos square theta plus sin square theta, आपने पढ़ा है, वो है 1, है की नहीं, सो अब cos square theta is cos square theta divided by sin square theta, which is, which is cot square theta, right, which is 1 upon tan square theta, तो आपको कुछ और निकालने की जरुए थी नहीं, तो यह तो यह simply क्या हो गया, 1 upon tan square मतलब 1 upon 8 by 7, which is 7 upon 8, हाँ जी दोस्तों, so hence, आठवा का answer क्या हो गया, so इसमें इसकी तो जरुवत भी नहीं पड़ी, though we started with that, बट इसकी जरुवत नहीं पड़ी, तो चलिए देखते हैं सवाल संख्या 9, सवाल संख्या 9 में क्या रखा है, दिखा दे रखा है, 3 cos theta is equal to 5 sin theta, यहाँ अगर notice करें, तो एक trigonometric ratio की value दे नहीं है, दो trigonometric ratios involved है, तो ऐसे cases में हम इसको एक में reduce करने की कोशिच करते हैं, जो कि बड़ा असान है यहाँ पे, आप इसको cross multiply करके भी पता कर सकते हैं, और वो होगा, अगर मैं cos को इधर ले जाओ, और 5 को इस तरफ ले आओ, तो क्या मी लेगा मेरे को, 3 by 5 will be sin theta by cos theta, simply cross multiplication, correct, so this is tan theta is equal to 3 by 5, यह एक important information मिल गई हैं, tan theta is 3 by 5, चलिए अभी देखें, यह कैसे इसको simplify करें, तो अगर आप देखेंगे, 5 sin theta ले दे रखा है, और उदर, तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें सबसे पहले थो हम simplify कर सकते हैं, इसको कैसे, तो you can see 5 sin theta, this can be replaced by, 3 cos theta, isn't it, क्योंकि 5 sin theta दिया हुआ है, 3 cos theta, so मैं क्या लिए होगा, 3 cos theta, minus 2 secant cube theta, plus 2 cos theta, divided by, 5 sin theta, तो इस 5 sin theta को भी मैं replace कर सकता हूँ, 3 cos theta लिख देता हूँ, plus 2 secant cube theta, same, minus 2 cos theta, यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि यह plus है, यह minus है, यह सारी mistakes नहीं करेंगे, minus है, यह plus है, है ना, अब यह 3 cos theta और 2 cos theta, यह तो जुड़ जाएगा, 5 cos theta हो जाएगा, so हमें क्या मिल जाएगा, 5 cos theta, minus 2 secant cube theta, है जी, और यह क्या मिल जाएगा नीचे, 3 cos theta, minus 2 cos theta, will be simply cos theta, minus, और रादर, plus 2 secant cube theta, हाँ दोस्तों, अब यह आराम से आप value निकाल सकते हैं, यहाँ से अगर आप देखें, what is cos theta from here, फिर से अगर आप चाहें, तो triangle बना के कर लें, यह 3 है और यह 5 है, तो यह कितना होगा, यह हो जाएगा, 25 plus 9, that is root over 34, no doubt, pythagros theorem, simple application, root 34, तो cos theta की value क्या होगी, cos theta की value होगी, 5 by root 34, तो secant theta की value क्या होगी, secant theta is nothing but, root 34 by 5, क्यों, क्योंकि cos theta जो है, वो होता है, perpendicular by, sorry, base by hypotenuse, base upon hypotenuse, और यह क्यों होता है, hypotenuse by base, अब हम, यह तो direct deploy करके value निकालने, तो अगर आप देखेंगे, तो यह value हो जाएगी, 5 into cos theta, which is 5 by root 34, right, minus 2 times secant cube theta, so secant cube will be, 34, माप भी देगा, 34 root 34, if you cube root 34, you will get this, and divide by 125, हाँ जी दोस्तो, उम्मीद है, यह आपको समझ्याया होगा, अब, चुकी यह complicated calculation हो रहा है, तो मैं इसे उपर, इस तरफ यहाँ पर, यहाँ लिखने निकिश करता हूँ, ताकि space को utilize किया जा सके, तो पहले हम लोग numerator ही निकाल लाएँ, cos और यह denominator, यह दुनों को मैंने multiply कर दिया, ठीक है, और उपर क्या बचेगा, 25 अल्रड़ी था, यह 25 अल्रड़ी था, अब, चुकी मैंने common denominator किया है, तो यह हो जाएगा 25, root 34 इसमें already था यहाँ पर, तो इसको multiply करना पड़ जाएगा, 125 से, उम्मीद है, यह समझ में आ रहा होगा, और यह minus क्या हो जाएगा, 2 times 34 times 34, यह हो गया calculation, यह हो गया numerator, और denominator में क्या होगा, अच्छा पहले numerator, पहले numerator कर लेते हैं, फिर denominator, यह थोड़ा, लंबा calculation होने जा रहा है, तो ऐसे cases में, हम यह भी देख सकते हैं, अब ही तो हम आगे बढ़ चुके हैं, तो अब यहां से process change करना, advisable नहीं होगा, तो इसको हम यहां आगे बढ़ते हैं, और let's calculate this, 25 into 125 is, you can calculate, 25 times 5 is 125, so 5 and 2 and 3125, it will be like this, आप देख सकते हैं, यह होगा, 3125, 25 into 125 is basically 5 to the power 5, which is 3125, है कि नहीं, आप इन पर check कर लें, pause करना चाहें, pause कर सकते हैं वीडियो, और उसके बाद, आगे बढ़ना चाहें, आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन हमेशा सही बनाएंगे, और यह हो गया, minus 34 into 34, now let's say most of you will not recall the square of 34, तो 24 into 2 कितना होता है दोस्तों 68, अब 68 into 34 करना है हमें, तो यह याद रखेंगे, कितना होगा, calculate करते हैं, 48 जा, 32, and 4 3 जै, 24 plus 3, 27, so 272 होता है, और यह हो गया, 3 into 8, 38 जा, 24, and यह हो गया, 20, तो आंसर क्या हो गया, 2, 11, 3, 2, फिर से चेक करेंगे, 2, 1, 3, 2, and then I have to subtract now, 2, 3, 1, 2, divided by, 125 root 34, एंजी दोस्तों, तो इसका difference निकालेंगे, हम difference कितना हो गया, तो difference आ रहा है, 8, 1, 3, by, 125 root 34, याद रखिए, यह अभी तक हम लोग निमेरेटर निकाला है, यह ना, यह सही किया मैंने, एक बार आप चेक करेंगे, 12 में से 1, हाँ, 2, 2 में से 1, 1, and, 8, 1, 3, 8, 1, 3, by 125 by root 34, बढ़िया, what is denominator, लेकिन अभी हमें स्पेस करंच हो गई है, तो मैं यहाँ पर दिखा हूँ, what is denominator, okay, what is the denominator, denominator में क्या है, cos theta प्लस 2 secant cube theta, so cos theta क्या थी, cos theta की value हमें निकाली थी, that was 5 by root 34, और इसमें हमें, add करना है, secant cube, 2 times secant cube, so 2 times secant cube theta was, 34 root 34 by 125, तो यह तो सेम ही रहा, तो अगें इसके LCM हो जाएगा, 125 root 34, और उपर में क्या मिलेगा, उपर में आपको मिलेगा, 5 into 125 is 625, simple, and this one is same as the value, which we calculated above, so 2312, बैठरीन, तो इसका total value कितना आगया, यह हो गया, 5 और 2, 7, 2 और यह, 1, 3, 16 और 6 और पेश 2937, 2937 और 125 root 34, so this value is denominator, my friends, and where was the numerator, this value is numerator, okay, so can we reduce it, yes we can, so hence, आप अगर आप देखें, दोनों में, denominator सेम है, so वो तो तो चैंसल हो जाएगा, so basically let me, now finally do it here, यह पेस्पेस मैं इसलिए, फाइनल आंसर के लिए बचा के रखा था, तो numerator में है, आपका 8, 1, 3, divided by 125 root 34, no problem, and denominator में है, आपका 2937, divided by 125 root 34, so चुकी तो दोनों का denominator सेम है, so यह तो cancel out, so what is the final answer, 8, 1, 3 by 2937, but you can see, there is a three factor, factor of three common, so यह हो जाएगा, 3, 2, 7, 1, and यह क्या हो जाएगा, 3, 9, 23, 7, 9, 979, so answer is 271 by 979, and hence you can see, this answer is here, 271 by 979, so इस question में थोड़ा ज़्यादा, comprehensive calculation हो गया, तो ऐसे सवाल भी आपको आ सकते हैं, तो आपको तयार रहना पड़ेगा, आपको आसे complex calculation करने के लिए आपको तयार रहना पड़ेगा, अधर कोई तरीका था जिसमें कि हम यह कर सकते थे, simplified version में, वो हम कर सकते थे, कैसे, उसको करने के लिए, हम identities का यूज कर सकते थे, लेकिन उसमें भी calculations आपकी ज्यादा ही बन थी, क्योंकि अगर आप यह number देख रहे हैं, 271 में 979, is not that very close to anything, जो हम लोग डील कर रहे थे, sin theta, cos theta, तो tan theta की value 3 by 5 है, उससे कहीं दूर यह number है, तो थोड़ा complicated calculations तो होने थे, ठीक है, तो इस question को हम यही विराम देंगे, अगले question पर चलते हैं, और यह रहा अगला question, अब यहां से थोड़ा mode change हुआ है, आप देख सकते हैं, पहले अभी तक हम लोग simple trigonometric ratios की बात कर रहे थे, अब इस सवाल में standard angles आ गया है, तो what is this tan square 45 degrees, तो आपको सब को पता है, tan square 45 is how much, this is 1, tan square 45 is 1, tan square 45 is 1, cos square 30, cos 30 कितना होता है, दोस्तों, cos 30 होता है, root 3 by 2, तो यह square होके हो जाएगा, 3 by 4, that's how I will solve, now this is equal to, so 1 minus this, so let us write here, 1 minus 3 by 4, is equal to x times sin 45 degrees, sin 45 is 1 by root 2, यह तो आपको याद रखना पड़ेगा, और cos 45, cos 45 is also 1 by root 2, आपको sign की table, अगर जल्दी में अगर आपको याद नहीं रहता है, तो आप यह तरीका अपना सकते हैं, 0, 30, 45, 60, 90, तो इसका होता है, 0 by 4 square root, इसका होता है, 1 by 4 square root, इसका होता है, 2 by 4 square root, इसका होता है, 3 by 4 square root, और इसका होता है, 4 by 4 square root, this is the standard, 0, 30, 45, 60, 90, correct नो, और इसी का, उल्टा होता है, cos की value, so cos में, 0 by 4 यहाँ हो जाएगा, यह 1 by 4 यहाँ हो जाएगा, यह 2 by 4 यहाँ हो जाएगा, तो सारी value, so just in case, अगर आप भूल गए, ऐसे तो इसकी जरूत नहीं पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर आप भूल गए, तो आप यह table को याद रखने, sin 0, 30, 45, 60, 90, so how to remember, under root 0 by 5, 4, 1 by 4, under root 2 by 4, under root 3 by 4, under root 4 by 4, like that, and then reverse order, cos, and then ratio is 10, and then all others, you already know it, then this is x here, into sin 45, how much, oh, I already wrote, मैंने लिखा यहां पर, यह तो हो गया, so 1 minus 3 by 4 is 1 by 4, is equal to x into 1 by 2, isn't it, so x is equal to 1 by 2, बिना किसी तक्लीफ के x is half, you can, one step which I did not write, is this 2 by 4 here, cross multiplication, so x is half, so hence answer is D, तो हमने पहले 10 सवाल लगा लिये, अभी 90 सवाल और लगाने दोस्त, एक ही chapter के 100 सवाल है, और यह सवालों में से ही, कुछ न कुछ आपका board exams में भी, similar questions आएंगे, तो आपको इस तयारी से, या इस इन सारी questions को करने से, अच्छी तयारी मिल जाएगी, तो चलिए, अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, अगले 10 सवाल लेंगे, और फिर से solve करेंगे, तो आपको process पता है, आपको क्या करना है, आपको pause करना है video, solve करना है, फिर solution देखना है, फिर दूसरा question देखना है, pause करना है video, solution देखना है, ऐसे करते करते, आपकी तैयारी बहुत ही बहतरीन हो जाएगी और दुनिया की कोई ताकत आपको अच्छे नंबर लाने से नहीं रोख सकती चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाय